Yes, good morning all of you. This is Abdul Rashid और आज हम <clears throat> uh, नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। जो चैप्टर हम लास्ट Lecture में स्टार्ट किए थे उसको आज हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं नए टॉपिक्स के साथ में। तो उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हो गए और <clears throat> बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। जो भी कॉन्सेप्ट अगर नहीं समझ में आ रहा है तो उस पर गिव अप नहीं करना है, आई मीन उसको छोड़ नहीं देना है, उसको कोशिश करते हुए समझने की, ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिश करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं। अभी लास्ट क्लास में हम देखे थे कि स्पीड क्या होता और वेलोसिटी क्या चीज़ है, ठीक है। स्पीड क्या है बेटा? स्पीड या फिर चाल आप जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये बताता है कि बॉडी या कोई भी जिस्म कितना तेज़ या कितना आहिस्ते चल रही है, ठीक है। अगर आप देखें थोड़ी देर के वास्ते, अगर आप एक मोटरसाइकिल में, ठीक है, मोटरसाइकिल में और उसके बाद में नेक्स्ट एक कार में, फिर उसके बाद में एक ट्रेन में, ट्रेन भी कौन सी ट्रेन की मैं बात कर रहा हूँ, बुलेट ट्रेन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। बुलेट ट्रेन आपको मालूम होगी जो बहुत तेज़ जाती है। और उसके बाद में मैं बात कर रहा हूँ एक एरोप्लेन की, एरोप्लेन की, ठीक है। अगर हम देखें तो ये मोटरसाइकिल जो है एक घंटे के अंदर में जितना फासला तय करती है, ठीक है, वो कुछ कम होगा, जबकि कार एक घंटे में बहुत ज़्यादा फासला तय कर लेगी, बुलेट ट्रेन एक घंटे में और भी ज़्यादा फासला तय कर लेगी, एरोप्लेन एक घंटे में तो हो सकता है कि 300-400 किलोमीटर चला जाए, है नहीं है, तो ये और भी ज़्यादा फासला तय कर लेगा। तो दिए गए वक्त में जो चीज़, जो जिस्म जितना ज़्यादा फासला तय करे उतनी ज़्यादा उसकी स्पीड होगी, उतनी ज़्यादा उसकी चाल होगी, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या है बेटा? Distance divided by time, distance बटे टाइम, यानी कि दिए गए वक्त में कितना डिस्टेंस वो कवर किया, यानी कि दिए गए वक्त में वो कितना फासला तय किया, फासला बट्टे वक्त हम लिख सकते हैं। दिए गए वक्त में कितना फासला तय हुआ है वही चाल या स्पीड कहलाता है, ठीक है। स्पीड को मेजर करने के लिए हम स्पीडोमीटर, जो कि हमारी गाड़ियों में लगा हुआ रहता सामने गोल कलर का, गोल शेप का, ठीक है, और <clears throat> इसके अंदर में हम हमारी गाड़ी की स्पीड देख सकते हैं, ठीक है। वेलोसिटी अलग चीज़ है। वेलोसिटी ये बतलाता है कि आप अपने स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट को कितना जल्दी या कितना देर से पहुंचे हैं, ठीक है। ये मान लीजिए आपका घर है, ये आपका कॉलेज हो गया, ठीक है। अभी हो सकता है कि आप आपके घर से कॉलेज ये रास्ते से जाएं, ये रास्ते से जाएं या ये रास्ते से जाएं या फिर डायरेक्टली जाएं, ठीक है। अगर से आप यहाँ से ये रास्ते से जाएंगे, इस रास्ते से जाएंगे, तब आपने नक़्ल मकान जल्दी तय किया है, लिहाजा आपकी रफ्तार भी ज़्यादा होगी। अगर आप घूम करके जाएंगे तो उसमें वक्त ज़्यादा लग जाएगा और आपकी जो रफ्तार है वो कम हो जाएगी। हो सकता है कि आपकी गाड़ी तेज़ी से जा रही हो, आपकी गाड़ी की चाल ज़्यादा हो, लेकिन आप पहुंचेंगे लेट, लिहाजा आपकी गाड़ी की रफ्तार कम होगी, ठीक है। तो स्पीड अलग चीज़ है, वेलोसिटी अलग चीज़ है। अभी आगे देखते हैं, वेलोसिटी का भी फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय टाइम, या फिर उर्दू में उसको लिख सकते हैं हम, रफ्तार मसावी है, रफ्तार मसावी है नक़्ल मकान बटे वक्त, ठीक है, यानी कि दिए गए वक्त में कितना नक़्ल मकान तय हुआ है, ठीक है। अभी आप किस भी रास्ते से, किसी भी रास्ते से जाइए, ठीक है, नक़्ल मकान आपका उतना ही तय हो रहा है, नक़्ल मकान उतना ही तय हो रहा है, लेकिन ये रास्ते से जाने में, ठीक है, थोड़ा कम वक्त लग रहा है तो रफ्तार ज़्यादा होगी। अगर आप ये रास्ते से जाएंगे तो तो वक्त ज़्यादा लग जाएगा और रफ्तार कम हो जाएगी, तो लिहाजा इस रास्ते से जाने में आपकी रफ्तार कम होगी। आगे बढ़ते हैं हम। अभी दो चीज़ें और हैं हमारे पास में, एक तो है एवरेज वेलोसिटी और दूसरा है एवरेज स्पीड। एवरेज वेलोसिटी और एवरेज स्पीड, औसत औसत चाल जिसको हम बोलते हैं, औसत चाल। सर औसत चाल निकालने की आ, क्या ज़रूरत है? हो सकता है कि हमारा जिस्म यहाँ से यहाँ तक सफ़र कर रहा है, ठीक है, जिसके अंदर में अलग अलग सेक्शन है। पहले एक घंटे में, ठीक है, तीस की स्पीड से गया, फिर अगले एक घंटे में चालीस की स्पीड से गया, फिर अगले एक घंटे में राइट पचास की स्पीड से गया, फिर अगले एक घंटे में अस्सी की स्पीड से गया। अब यहाँ पर आप देखिए, ये पहले एक घंटे में कम स्पीड है, स्पीड कम है तो फासला भी कम होगा। यहाँ पर अगले एक घंटे में गाड़ी की स्पीड थोड़ी बढ़ गई तो वो ज़्यादा फासला तय करेगा, डी टू हम जिसको बोलेंगे। अगले एक घंटे में गाड़ी की स्पीड और बढ़ गई तो फासला और ज़्यादा तय हो गया, डी थ्री बोल लेते हैं। अगले चौथे एक घंटे में अस्सी की स्पीड से वो जा रहा है तो ज़्यादा स्पीड जाएगा तो ज़्यादा फासला तय करेगा, तो डी फोर बड़ा है डी थ्री से, डी थ्री बड़ा है डी टू से, डी टू बड़ा है डी वन से, ठीक है। तो अगर आपको औसत चाल निकालना है तो आप ज़ाब्ता इस्तेमाल कर लेंगे, जुमला तय किया गया फासला बटे जुमला वक्त, ठीक है। तो यहाँ पर one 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 four hour लग जाएंगे, ठीक है। तो आप लिख लेंगे D one plus D two plus D three plus D four, ठीक है, डिवाइडेड बाई जो भी टाइम है। यहाँ पर चार घंटे तो चार लिख लीजिए, पाँच घंटे तो पाँच लिख लीजिए, छः घंटे तो छः घंटे लिख लीजिए, जो है आप वो डाल लीजिए। ये फार्मूला आप बहुत अच्छे से जहन में रखिए, total distance by total time बोलते हैं इसको, total distance by total time, ठीक है। अभी दूसरी चीज़ ये है कि भाई एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, ठीक है। यहाँ पर क्या बताया, और एवरेज वेलोसिटी कुछ अलग तरीके से बताया है, ठीक है। आ, इस तरीके से भी देख सकते हैं, ये बहुत कॉमन नॉर्मल तरीका है, ठीक है। अब मैं एक आपको स्टैंडर्ड तरीका बताता हूँ औसत रफ्तार का। औसत रफ्तार, ठीक है, इसको हम लिखते हैं जुमला नखले मकान। वहाँ जुमला फासला लिख रहे थे, यहाँ जुमला नखले मकान लिखेंगे, ठीक है, बाई डिवाइडेड बाई जुमला वक्त। ये एक चीज़ है। अभी उसके बाद में हो सकता है कि बॉडी स्टार्टिंग में या इब्तिदा में कुछ कम रफ्तार से जा रही हो, ठीक, आखिरी में जाके हो सकता है कि स्पीड अप हो गई, तेज़ रफ्तार हो गई, तो इसको हम बोलेंगे इब्तिदाई रफ्तार, ठीक है, जो इब्तिदा में थी इसको बोलेंगे इंतहाई रफ्तार, जो कि इंतहा में है, ठीक है। तो इब्तिदाई रफ्तार प्लस इंतहाई रफ्तार डिवाइडेड बाई टू, इसको हम एवरेज वेलोसिटी भी बोलते हैं। और हम आपको पहले बता चुके हैं कि जिसके ऊपर ये तीर का निशान होगा वो क्या कहलाता है बेटा, सिमतिया कहलाता है, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है एवरेज वेलोसिटी लिखने का, ये एक तरीका है एवरेज वेलोसिटी लिखने का, लेकिन ये हर बारी में काम में नहीं आता, ठीक है। ये जो है ज़्यादा प्रेफरेबल है, ज़्यादा अहमियत इस इस ज़ाब्ते की, इस फॉर्मूले की, जुमला नकले मकान बट्टे जुमला वक्त, ठीक है। अब एक बात ये बताइए, मान लीजिए ये हो गया हमारा ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ठीक है। अभी कोई एक लड़का है जो कि ईस्ट से जा रहा है, किस तरफ में जा रहा है, वेस्ट की तरफ में जा रहा है, ठीक है, तीस मीटर पर सेकंड की रफ्तार से। अगर वो यहाँ से यहाँ तक ईस्ट की तरफ में जा रहा, जा रहा, जा रहा, जा रहा, जा रहा, जा रहा है, ईस्ट की तरफ में जा रहा है, ईस्ट की तरफ, ये डायरेक्शन किसकी तरफ बता रहा है, ये डायरेक्शन किसकी तरफ बता रहा है, ईस्ट की तरफ बता रहा है, ठीक है। उसको यहाँ पर जाने के बाद में ख्याल आया कि नहीं मुझे नॉर्थ की तरफ में जाना है, तो वो उसी तेजी के साथ थर्टी मीटर पर सेकंड की तेजी के साथ अब नॉर्थ की तरफ में जा रहा है। तो एक चीज मैं यहां पर बता दूं कि वो पहले जितनी तेजी से जा रहा है, ठीक है, अभी भी उतनी तेज जा रहा है, स्पीड चेंज नहीं हुई, लेकिन उसका हरकत करने का जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन बदल जाने पर उसका वेलोसिटी चेंज हो गया, क्योंकि वेलोसिटी के अंदर में डायरेक्शन का मसला है, ठीक है, इसलिए जब डायरेक्शन बदल जाएगा तो वेलोसिटी भी बदल जाएगी, ठीक है। ये तो चीजें आप हमसे अच्छे से सुन लिए, समझ लिए। अब देखते देखते हैं चलिए नोट्स में क्या दिया है। फॉर्मूला तो दिया है औसत रफ्तार का, ठीक है, initial plus final velocity divided by two, ये तो हम देख चुके हैं, जिसको u plus v by two बोलते हैं, यहाँ पर भी है वो फॉर्मूला, ठीक है। रफ्तार दो तरीके से तब्दील कर सकते हैं, ठीक है, एक तो शय के चाल में तब्दीली करके, चाल यानी कि किसको बोलते हैं, स्पीड, राइट, स्पीड, राइट। दूसरा शय के चाल को मुस्तहकम रखे, मुस्तहकम यानी कि सेम रखे। देखना ये केस में थर्टी थी तो थर्टी है, लेकिन डायरेक्शन बदल गया है, चाल को मुस्तहकम रखे, सेम रखे, उसके सिमत में तब्दीली कर दिए, सिमत में तब्दील करने से रफ्तार भी तब्दील हो जाएगी। अब एक बात मैं आपको बताता हूं, एक बॉडी है या एक जिसमें जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ में जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, यहां से यहां तक गया तीस की स्पीड में, आगे जाने के बाद में ख्याल आया कि नहीं मैं बहुत स्लो जा रहा हूं, थोड़ा फास्ट होना पड़ेगा, तो उसी सिमत में वो अपनी अपनी चाल को, अपनी स्पीड को बढ़ा के चालीस कर लिया, अब अपनी स्पीड को बढ़ा के पचास कर लिया, तो यहां से यहां एक मर्तबा, यहां से यहां एक मर्तबा, दो मर्तबा उसकी रफ्तार बदली है, डायरेक्शन नहीं बदला, लेकिन उसकी मिकदार बदलने पर भी रफ्तार बदल जाती है, ठीक है। पहले वो पहले वो कम रफ्तार से जा रहा था, अब वो तेज रफ्तार से जा रहा है, तीस से चालीस रफ्तार बढ़ी, चालीस से पचास और रफ्तार बढ़ी, तो रफ्तार कितने मर्तबा बढ़ी है, दो मर्तबा बढ़ी है, ठीक है। Lecture को बहुत अच्छे से सीरियसली सुनिए, एकदम फुल टू कॉन्सेप्ट से भरा हुआ है, ठीक है। तो दो चीजें दो चीजें मेन है कि भाई अगर से बॉडी वही डायरेक्शन में जा रहा है और तीस से चालीस, चालीस से पचास हो जाए, तब रफ्तार रफ्तार बदलेगी। अगर से तीस से जाते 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 इस डायरेक्शन में तीस से जा रहा है और डायरेक्शन बदल दिया, ठीक है, स्पीड तो तीस की ही है लेकिन डायरेक्शन बदल दिया, तो भी रफ्तार बदल जाएगी। रफ्तार बदलने के दो तरीके हैं, दो तरीके, दो तरीके, या तो मिकदार बदल दो या सिमत बदल दो। उन्हें वही बोला यहां पर कि शय के चाल में तब्दीली कर दो या फिर सिमत में तब्दीली कर दो, ठीक है। तो रफ्तार दो तरीके से बदली जा सकती है, ठीक है। और जब भी जिस्म की रफ्तार में तब्दीली आएगी, ठीक है, उसको हम कहते हैं इसरा या एक्सेलरेशन। आपकी गाड़ी में भी लगा हुआ रहता है, ठीक है, राइट हैंड के पास में, जिसको एक्सेलरेटर बोलते हैं, एक्सेलरेटर बोलते हैं।
एक्सेलरेटर। हम उसको बदनाम करके रखे हैं, हाँ, एक्सलेटर, एक्सलेटर, वो एक्सलेटर नहीं होता, उसको एक्सेलरेटर हम बोलते हैं। वो हमारी गाड़ी को एक्सेलरेट करता है, एक्सेलरेट करता है, ठीक है। एक्सेलरेट करने का काम यह है कि भाई गाड़ी अगर 30 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से जा रही है, आप एक्सेलरेटर लगाएंगे तो 40 हो सकती है, 50 हो सकती है, 60 हो सकती है, 70 हो सकती है, ठीक है। अब एक बात मान लीजिए, कोई एक रास्ता है जो कि ऐसा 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 है, एक गाड़ी कुछ रफ्तार से जा रही है, ठीक है, वो यहां से यहां पर एक मर्तबा अपना डायरेक्शन बदली तो रफ्तार एक मर्तबा बदली। ऐसे हम देखेंगे रफ्तार कितने बार बदलेगी। यहां पर भी तीस की रफ्तार, तीस की ही, अ, स्पीड से जा रहा है, यहाँ पर भी 30 की स्पीड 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 है, ठीक है। स्पीड उसकी नहीं बदल रही, लेकिन वेलोसिटी बदलेगी। वेलोसिटी क्यों बदलेगी? क्योंकि उसका डायरेक्शन बदल रहा है। यहाँ से यहाँ जाने में एक मरतबा डायरेक्शन बदला, यहाँ से यहाँ जाने में दूसरी मरतबा डायरेक्शन बदला, ठीक है। ऐसे जा रहे जा रहा जा रहा है, फिर डायरेक्शन बदला, तीसरी मरतबा डायरेक्शन बदला, ठीक है। यहाँ से जाते जाते ऐसे गया, चौथी मरतबा डायरेक्शन यहाँ बदला, फिर ऐसे जाते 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 फिर से इधर पलटा, पांचवी मर्तबा डायरेक्शन बदला, ऐसे जाते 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 इधर गया, छठवीं मर्तबा डायरेक्शन बदला। मतलब ये रास्ते में उसकी स्पीड तो चेंज नहीं हुई, लेकिन रफ्तार कितने मर्तबा चेंज हुई? छह मर्तबा चेंज हुई। तो <clears throat> हम बोलेंगे कि बॉडी को एक्सेलरेशन है, राइट। अब एक बात बताइए, बॉडी यहां से निकल के यहां पर गया, एक दो तीन चार, ऐसे पांच छह सेक्शन है। यहां पर बॉडी की स्पीड है twenty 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 twenty, ठीक है। हर जगह पर स्पीड सेम है और हर जगह डायरेक्शन भी सेम है, ठीक है। बॉडी यहां से निकला है और यहां पर पहुंच रहा है, ठीक है। तो ऐसे केस में ना तो उसकी मिकदार में तब्दीली आई, ना तो उसके सिमत में तब्दीली आई, लिहाजा रफ्तार बदली ही नहीं है। इसीलिए यहां पर जिस्म का इसरा बराबर होगा कितने? जीरो के, एक्सेलरेशन इक्वल टू जीरो, क्योंकि बॉडी की वेलोसिटी तब्दील नहीं हो रही। तो बॉडी की वेलोसिटी तब्दील नहीं होने पर हम उसको क्या बोलेंगे? Constant. When the velocity is constant acceleration is zero, ठीक है। अगर रफ्तार में कोई तब्दीली नहीं है तो इसरा भी बॉडी को हासिल नहीं होगा। बॉडी को इसरा हासिल तभी होगा जब जिस्म की रफ्तार में तब्दीली आएगी। और रफ्तार में तब्दीली के दो तरीके हैं कि सेम रास्ते पे जाते जाते 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 कर लो, या फिर ठीक है 30 की रफ्तार में जाते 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 नीचे हो जाओ, ठीक है, या आगे जाते जाते पीछे हो जाओ, या आगे जाते जाते राइट को हो जाओ, या लेफ्ट को हो जाओ, या ऊपर हो जाओ। आप या तो अपनी मकदार बदल लो या सिमत बदल लो, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। और एक छोटी सी मिसाल मैं देता हूं आपको। मान लीजिए पहला जिस्म है, ये दूसरा जिस्म है, ठीक है। इब्तिदा में उसकी जो रफ्तार है 20 मीटर पर सेकंड है, यहां पर उसकी रफ्तार 20 मीटर पर सेकंड है। दोनों बॉडीज की रफ्तारें जो है इब्तिदाई रफ्तारें 20 मीटर पर सेकंड है, ठीक है। अब एक बात बताइए, एक सेकंड में इसकी रफ्तार तब्दील होके हो गई 40 मीटर पर सेकंड, और एक सेकंड में, एक सेकंड के बाद इसकी रफ्तार तब्दील होके हो गई 80 मीटर पर सेकंड। अब एक बात आप बताइए, क्या दोनों बॉडीज को इसरा हासिल है या किसी एक को इसरा हासिल है? ठीक है, आप बताइए, दोनों की रफ्तार में तब्दीली आ रही है तो दोनों को इसरा हासिल रहेगा, ठीक है। तो ज्यादा इसरा किसके पास में, ज्यादा एक्सेलरेशन किसके पास में, जिसकी रफ्तार में ज्यादा तब्दीली आए उसके पास में ज्यादा इसरा होगा, ठीक है। इसकी रफ्तार में ज्यादा तब्दीली नहीं आई, इसकी रफ्तार में ज्यादा तब्दीली आई, ठीक है, तो यहां पर जो एक्सेलरेशन रहेगा ए टू, यहां पर जो एक्सेलरेशन रहेगा ए वन, तो हम बोलेंगे ए टू बड़ा रहेगा ए वन से। आप फॉर्मूला से भी कैलकुलेट कर सकते हैं इसका एक्सेलरेशन, देखिए फॉर्मूला से, ठीक है, final velocity minus initial velocity by time. Finally कितनी वेलोसिटी हासिल हुई आखिरी में, आखिरी में, ठीक है, 40, इनिशियल में कितनी थी 20, टाइम कितना लिया है एक सेकंड, तो 40 में से 20 निकाल दीजिए, 20 मीटर पर सेकंड की तब्दीली आई एक सेकंड में, तो ये हो गया 20 मीटर पर second into second second square, ठीक है। एक सेकंड में 20 मीटर पर सेकंड की तब्दीली आई। आप यहां पर भी देख रहे हैं एक सेकंड में 20 की तब्दीली आई है, एक सेकंड में 20 की तब्दीली आई है, ठीक है। हम भी वही बता रहे हैं कि 20 मीटर पर सेकंड की तब्दीली आई है एक सेकंड में, तो second into second second square. Acceleration के यूनिट भी क्या हो जाते हैं बेटा, बड़े अच्छे से याद रखना होगा, ठीक है। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन, ठीक है, या फिर इसरा जिसको आप बोलते उसकी इकाई क्या हो जाएगी बेटा, मीटर फी सेकंड स्क्वायर, राइट। तो यहां पर इसरा हासिल हुआ पहले बॉडी के लिए 20, दूसरे वाले बॉडी के लिए देखते हैं A equal to V minus U by T. V कितना है बोलिए, final velocity A T minus initial starting में कितना था बोलिए 20, ठीक है। ये 20 से 80 पे पहुंचना कितनी देर लगी है, एक सेकंड, टाइम एक सेकंड, तो 80 में से 20 निकाल दीजिए, 60 मीटर पर सेकंड, 60 मीटर पर सेकंड की तब्दीली आई है एक सेकंड में, तो ये हो गया 60 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये वैल्यू हो गया ए टू का, जबकि ए वन का वैल्यू कितना है 20, राइट राइट। तो A2 बड़ा है A1 से, ये पहले ही बताया मैं आपको, A2 हो गया 60, A1 हो गया 20, तो A2 बड़ा है A1 से। ये चीज को भी बड़े अच्छे से याद रखिए। इस तरह मनफी भी हो सकता है, अगर कोई बॉडी पहले 80 से जा रही थी, बाद में 40 हो गई या 20 हो गई या 10 हो गई, ठीक है, 80 से वो 40 की स्पीड पे पहुंच सकती है। जब आप ट्रेन चला रहे हैं या बाइक चला रहे हैं या बस चला रहे हैं या कार चला रहे हैं, आप ब्रेक लगा दिए, गाड़ी 80 से 60 हो गई, और ब्रेक लगाओ 60 से 40 हो गई, और ब्रेक लगाओ 60 से बीस, चालीस से 20 हो गई, ठीक है। तो ऐसे केस में इस तरह क्या हो जाएगा बेटा, मनफी हो जाएगा। जब भी रफ्तार घटेगी, ठीक है, तब इसरा क्या होगा, मनफी होगा, और जब भी रफ्तार बढ़ेगी तो इसरा क्या होगा बेटा, मुस्बित होगा। लिख लीजिए आप बहुत अच्छे से, ठीक है। मैं यहाँ लिख, लिख देता हूँ, आपको दिक्कत भी नहीं होनी चाहिए। मनफी भी हो सकता है। अगर रफ्तार बढ़ती है तब एक्सेलरेशन प्लस, अगर रफ्तार घटती है तब एक्सेलरेशन माइनस, ठीक है। अगर रफ्तार बढ़, बढ़ भी नहीं रही है, घट भी नहीं रही है, रफ्तार में तब्दीली है ही नहीं, तो एक्सेलरेशन भी नहीं होगा, क्योंकि एक्सेलरेशन किस चिड़िया का नाम है, जब रफ्तार में तब्दीली आए, ठीक है। जब रफ्तार में कोई तब्दीली नहीं तो कोई एक्सेलरेशन भी नहीं रहेगा। आई होप आपको समझ में आया है। देखिए जब कार स्पीड अप हो रही है, ठीक है, जब कार स्पीड अप हो रही है, कार स्पीडिंग अप, वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, तो एक्सेलरे भी, एक्सेलरेशन भी उसी डायरेक्शन में, तो ये प्लस तो ये भी प्लस। अब कार स्लोइंग डाउन, ये गाड़ी 40 की स्पीड से जा रही थी, अंदर ड्राइवर जो है ब्रेक मारा, 20 की स्पीड होगी, ठीक है, तो एक्सेलरेशन उसकी, एक्सेलरेशन क्या रहेगा, माइनस रहेगा, बोले माइनस यानी कि उल्टी डायरेक्शन में, बस एक्सेलरेशन माइनस रहेगा। स्लो डाउन हो रहा, स्लो हो रही है, स्लो हो रही है, आहिस्ते हो रही है, तो माइनस हो जाएगा। चलिए, आ, शायद आज की इतनी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, उम्मीद करता हूँ मैं। आ, आप अच्छे से मेहनत करेंगे। हम इंशाल्लाह अगली क्लास में मिलते हैं। Thank you so much.